Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number three. Find a rational number between three upon eight and two upon five. ऐसे ही मतलब निकालना है आपको फाइव तक। तो एक rational number find करने के लिए बहुत ही सिंपल मेथड है और वो है मेथड नंबर वन, और वो ये कहता है एवरेज निकाल लीजिए। मीन्स यदि इन दो नंबर्स का एवरेज निकाल लेंगे, मीन्स इन दोनों को ऐड करके यदि टू से डिवाइड कर देंगे तो एक नंबर मिल जाएगा इन दोनों के बीच में, एक rational number जो है हम लोग फाइंड कर लेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट तो रिक्वायर्ड rational number अब लिख सकते हैं आपके required rational number, rational number between three upon eight and two upon five is equal to one upon two, मतलब हाफ कर देंगे क्या इन दोनों को ऐड करके, means three upon eight plus two upon five करेंगे तो हमारा निकल जाएगा एक rational number. तो यहाँ पर निकाल लेते हैं, तो वन अपान टू कर किए हैं, मतलब हाफ किए हैं यहाँ पर इन दोनों को ऐड करके। तो यहाँ पर एलसीएम ले लेते हैं, यहाँ मिलेगा हमें फोर्टी और एट फाइव फोर्टी हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस फाइव एट जा फोर्टी एंड एट टू जा सिक्सटीन। यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो मिलेगा हमें वन अपान टू इंटू ये फिफ्टीन प्लस सिक्सटीन हो जाएगा थर्टी वन, थर्टी वन अपान ये हो जाएगा फोर्टी। मीन्स हमें मिल जाएगा required one rational number between three by eight and two by five is thirty one upon thirty one upon four two जा एट एट्टी, thirty one upon eighty is one rational number between these two numbers. Okay, तो हमने पहला का फाइंड कर लिया है, अब करते हैं सेकेंड। ये निकालना है one point three and one point four के बीच में, तो हम ठीक वही काम करेंगे इसमें भी। Required rational number dot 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 आप लिख लीजिएगा यहाँ पर, rational number between, between one point three and one point four is given as, क्या करेंगे हम हाफ कर देते हैं दोनों को ऐड करके, मीन्स 1.3 प्लस 1.4 को ऐड करके हाफ कर लेंगे। यहाँ मिलेगा आपको वन बाई टू और यहाँ पे ऐड कर लेंगे 1.3 और 1.4 को तो मिलेगा हमें टू पॉइंट सेवन। तो 2.7 में यदि डिवाइड करेंगे 2 से तो मिलेगा हमें टू वन जा टू और पॉइंट हो जाएगा यहाँ पे टू थ्री जा सिक्स और टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, वन जा टेन हो जाएगा, टू फाइव जा ten, means one point three five. One point three five is a number between one point three and one point four.
तो हमें तो फाइंड करना है एक rational number ना, तो इसी को rational number के रूप में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 1.35 को लिख सकते हैं आप 135 अपान हंड्रेड, है कि नहीं। आप डिवाइड कर सकते हैं, ऊपर मल्टीप्लाई कर सकते हैं और डिवाइड कर सकते हैं 100 से। यहाँ पर इसे मल्टीप्लाई, इसमें कॉमन फैक्टर जो है कैंसिल आउट कर लीजिए, फाइव टू या टेन, ट्वेंटी हो जाएगा, फाइव से करेंगे तो फाइव टू या टेन एंड फाइव सेवन थर्टी फाइव, मीन्स twenty seven upon twenty, ये आपको नंबर मिल जाएगा जो कि इनके बीच में होगा, ट्वेंटी सेवन अपान ट्वेंटी, ठीक है। तो ऐसे करके आप सबका फाइंड कर सकते हैं, बिल्कुल दोनों को ऐड करना है और टू से डिवाइड करना है। तो ये बहुत बहुत ही सिंपल है ये, है कि नहीं। तो आप बिल्कुल ही रिमेनिंग क्वेश्चंस का आप जो है यहाँ पर कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं रिप्लाई जरूर करता हूँ, मेरी पर्सनल गारंटी है। तो बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much, bye.